अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो कि खाने में बहुत ही मज़े की बनेगी और ये हम एक नए अंदाज़ में बनाने वाले हैं, यानी आलूओं के साथ करेला आलू प्याज सब्ज़ी। तो यहाँ पर जी हम बना रहे हैं karele piyaz ki sabzi, जिसे हम नए स्टाइल में बना रहे हैं, यानी करेले आलू की सब्ज़ी भी इसे बोल सकते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप आपको इसे फॉलो करना है और उसी अंदाज़ में बनाना है जिस तरह मैं बना रही हूँ, तो आपको ये सब्ज़ी बिल्कुल कड़वी नहीं लगेगी और बहुत ही मज़े की बनेगी। तो यहाँ पर जी हमने तीन प्याज ली हैं और दो आलू लिए हैं। तो आलूओं को हमने इस तरह से स्लाइस में काट लेना है और प्याज को भी हमने रफली चॉप कर लेना है। तो जी आलूओं को हम यहाँ पानी डालकर रख देंगे, क्योंकि आलू जो है अगर हम ऐसे ही रख देते हैं तो काले पड़ जाते हैं। तो यहाँ पर हमने आलूओं को बिल्कुल पानी के अंदर डिप करके रख दिया। यहाँ पर हमने ये करेले लिए हैं। करेले हमने इनका ऊपर की स्किन इनकी नहीं हमने उतारी है और इन्हें इसी तरह से हम काट रहे हैं गोल गोल शेप में। हम जैसे आलू की स्लाइस होते हैं इस तरह की हम इन्हें काट लेंगे और इनके बीज निकाल देंगे। तो यहाँ पर हमने इनकी स्किन नहीं निकाली है, इन्हें इसी तरह बना रहे हैं। इनकी जो कड़वाहट है वो बिल्कुल निकल जाएगी। और ये देखिए बीज हमने एक साइड में अलग रख दिए हैं और ये करेले अलग रख दिए हैं। तो पहले हमने इन्हें अच्छी तरह से वॉश पहले ही कर लिया था। फिर यहाँ पर जी हमने इन्हें एक ऐसे छलनी वाले बर्तन में डाल दिया है और फिर इसके ऊपर हमने डाल दिया है नमक। ये देखिए जी हम दो चम्मच इसमें भर के नमक डालेंगे। इनका वज़न है पाँच सौ ग्राम। और फिर नीचे हमने ये एक कूड़ा लिया है, एक बर्तन, और उस उस पर हमने एक छोटी सी प्लेट रख दी है और फिर करेलों को मिक्स करके हमने इस तरह से रख दिए हैं। और फिर उसके ऊपर हमने एक बाउल रख दिया पानी से भरा हुआ, ताकि इसके वज़न से इसके इसका पानी निकल जाए, करेलों का कड़वा पानी। ये देखिए जी करेलों का कड़वा पानी जो है निकल चुका है, जितनी भी कड़वाहट थी ये बाहर आ चुकी है पानी के साथ। तो फिर हम इन्हें खूब अच्छी तरह मसल मसल कर धो लेंगे। ये देखिए हाथों की मदद से खूब मल मल कर आपको धोना है ताकि इसका जितना कड़वाहट हो और इसका इसके अंदर जो नमक है वो निकल जाए। तो हमने इसे तीन से चार बार धो लेना है बहुत अच्छी तरह से। ये देखिए दूसरे बर्तन में इसे ट्रांसफ़र कर दिया, फिर इसी तरह तीसरे बर्तन में। तो इस तरह से हमने इसे खूब अच्छी तरह से धो लिया था। तो इसकी कड़वाहट दूर करने का एक और भी तरीका है। आप जैसे हम अब करेले धो रहे हैं तो इसके अंदर थोड़ा सा हम करेलों के ऊपर आटा डाल लेंगे और अच्छी तरह से मसलेंगे और फिर करेलों को धो लेंगे। तो धोने के बाद इस तरह से हाथों की मदद से इसका पानी हमें ड्राई कर देना है, निचोड़ लेना है। खूब अच्छी तरह से निचोड़ना है ऐसे टाइट हाथों से, और अलग साइड में रख देना है। पूरा पानी हमें निचोड़ लेना है। यहाँ पर हमने लिया है ऑयल। ऑयल को ऑयल को हमने गर्म कर लिया और फिर उसके अंदर डाल दिया, ऑयल के अंदर डाल दिया है हमने यहाँ पर करेले। करेलों को हमने खूब अच्छी तरह फ्राई करना है।
ये देखिए जी, कलर चेंज हो गया है इसका। इस तरह का कलर आ जाना चाहिए करेलों के ऊपर, तभी ये अच्छी तरह से फ्राई हो जाएंगे और इनकी कड़वाहट भी ख़त्म हो जाएगी। तो हमने इन्हें कर लिया है फ्राई और अब हम इन्हें निकाल रहे हैं कढ़ाई से बाहर। और अब हमने उसी तेल में इन आलूओं को फ्राई कर लेना है, कुक कर लेना है। हमने इन्हें सॉफ्ट होने तक कुक करना है। ये पतले पतले स्लाइस हैं तो इसलिए ये जल्दी ही फ्राई हो गए और ये टूट भी जाते हैं, तो कोई बात नहीं, टूट जाए तो टेंशन ना लें, लेकिन आहिस्ता से बहुत अच्छी तरह से फ्राई करें जिससे ये टूटे ना। देखिए जी, करेले आलू दोनों फ्राई हो गए हैं। हमने यहाँ पर डाला है एक छोटा चम्मच ज़ीरा, एक छोटा चम्मच ज़ीरा डालना है। ये ज़ीरा फ्राई हो रहा है, चटक रहा है, इसके चटकने तक इसे हम फ्राई कर लेंगे। अब हमने यहाँ पर डाल दी है प्याज। ये तीन मीडियम साइज़ की प्याज हैं, इन्हें हमने रफली चॉप करना है। तो यहाँ पर हमने आधी प्याज ऐड कर दी है अब, और आधी हमने एक साइड में रख दी है उठाकर। ये देखिए जी, प्याज को हमने सॉफ्ट सा कर लेना है और कलर भी इसका हल्का सा चेंज हो जाए। उसके बाद हमने एक छोटी चम्मच डाली है लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच डाला है हमने हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर, ये आ, कुटी हुई लाल मिर्च है। और यहाँ पर हमने तीन मीडियम साइज़ के लिए थे टमाटर, मीडियम साइज़ के लेने, ज़्यादा बड़े नहीं होने चाहिए। अगर बड़े टमाटर हों तो दो ले लें, ठीक है जी। तो तीन मीडियम साइज़ के हमने, छोटे थे इसलिए थोड़ा सा डाला है पानी और हमने अब इसे बहुत अच्छी तरह से भूनना है। तो यहाँ पर हमने ढककर इसे रख दिया है तीन से चार मिनट या पाँच मिनट, जब तक के टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए हमने इन्हें पकाना है। ये देखिए सॉफ्ट हो गए हैं। देखिए जी, अगर आपको अपनी आ, करी में, सालन में जायका लाना है, डबल टेस्ट लाना है, तो आपको भुनाई अच्छी करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर बहुत अच्छी तरह भुनाई करनी है टमाटरों की और मसालों की। तो जी अगर आप पेस्ट डालना चाहें तो पेस्ट भी डाल सकते हैं, अगर आपके टमाटर घुलते नहीं हैं या आपको घुल घुलने में टमाटरों को जो है प्रॉब्लम आती है, आप इसमें पेस्ट डाल सकते हैं। तो फिर हमने करे करेलों को कर दिया इसके अंदर शामिल। फिर ऊपर से हमने जो बचा हुआ प्याज था वो भी इसके अंदर डाल दिया है। अब यहाँ पर हमने इसे पाँच से छः मिनट बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर पका लेना है, ठीक है। ये देखिए जी, पाँच मिनट हो चुके हैं, करेले भी और प्याज भी सॉफ्ट हो चुके हैं जो हमने प्याज डाला था। तो अब इस स्टेज पर हम इसमें शामिल कर रहे हैं आलू। तो आलू आप इसके साथ ज़रूर शामिल करें क्योंकि फिर बच्चे भी इसे बहुत शौक़ से खाएंगे और ये बहुत ही मज़े की रेसिपी हो जाएगी। तो यहाँ पर आधे छोटे चम्मच नमक का शामिल किया है। नमक हमने पहले भी करेलों के अंदर मिलाया था, शामिल किया था, तो उससे करेलों में ऑलरेडी नमक था, तो हमने यहाँ पर कम यूज़ किया है। आधा चम्मच डालने के बाद आप थोड़ा सा चेक कर लें। यहाँ पर हमने एक आधी छोटी चम्मच garam masala powder डाला है तो नमक आप चेक कर लें, उसके बाद ही डालें। अगर आपको कम लगे आधा चम्मच डालने के बाद तो फिर आप थोड़ा सा और शामिल कर सकती हैं। तो यहाँ पर हमारी ये मज़ेदार से करेले प्याज बनकर तैयार हो चुके हैं, karele aloo piyaz. तो फिर हमने ऊपर से थोड़ी सी डाली हरी मिर्च, यानी 3 से 4 हरा धनिया डाल दिया और ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो शेयर और लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को या सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़।